हेलो गाइस, तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका था, तो उसमें हम लोग solid sphere, solid sorry sorry surface mass distribution था, तो उसमें हम लोग hollow sphere, hollow cylinder, hollow cone ये सब पढ़ चुके थे। मतलब मास थिकनेस नेग्लिजिबल था कंपैरिजन टू द एरिया। तो जब एरिया के कंपैरिजन थिकनेस नेग्लिजिबल होगा तो हम मानेंगे कि मास कहाँ था, सरफेस पे था। अब क्या है कि अब ऐसे कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। अब नॉर्मल बॉडी, तो नॉर्मल बॉडी के लिए हम लोग वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते हैं। वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आपको डेंसिटी पता है कि डेंसिटी क्या हो जाती है हमारी, मास बाई वॉल्यूम। ठीक है, मास बाई वॉल्यूम ये हमारी डेंसिटी हो जाती है। और इसका यूनिट क्या होता है, केजी पर मीटर क्यूब। इसको हम लोग डिनोट करेंगे रो से। किससे डिनोट करेंगे, रो से। क्लियर है? तो ये अब हमारा हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहले हम लोग देखने जा रहे हैं solid sphere का। ठीक है, solid sphere में हम लोग किसी एक्सिस के अबाउट moment of inertia निकालने जा रहे हैं। तो किस एक्सिस के अबाउट निकालने जा रहे हैं वो हम लोग को देखना है। ठीक है, तो जिस एक्सिस के अबाउट निकालने जा रहे हैं वो एक्सिस solid sphere के सेंटर से पास करेगा। वैसे ही जैसे hollow sphere में था, तो जैसे कोई भी solid sphere लेते हैं तो कोई भी एक्सिस अगर सेंटर से पास करता है, ठीक है, तो कोई भी जितने भी एक्सिस हैं सबके अबाउट moment of inertia क्या लगेगा, सेम। आपको देखोगे तो हमेशा सारे एक्सिस जो कि सेंटर ऑफ मास से पास के एक तरह से डायमीटर टाइप बिहेव कर रहे हैं स्फीयर का, तो सारे डायमीटर सेम होते हैं। वैसे सारे एक्सिस जो भी एक्सिस अगर सेंटर से पास करें सब एक ही टाइप लगेंगे, तो उनकी एक ही प्रॉपर्टी होगी, उनके अबाउट moment of inertia क्या होगा, सेम होगा। ठीक है, तो हम किसी के अबाउट निकाल लें सबके अबाउट वही होगा। क्लियर है? यानी axis passing through centre of mass, moment of inertia about an axis passing through centre of mass. ठीक है, तो solid sphere के लिए निकालना है। तो solid sphere के लिए हमको hollow sphere का पिछले क्लास में हम पढ़ चुके थे हम लोग। hollow sphere का क्या होता है, two by three M R square, two M R square by three, two M R square by three. Hollow sphere thickness negligible, पूरा मास सरफेस पे, अगर रेडियस आर है, मास एम है, सारे मास सरफेस पे, तो two M R square by three. ठीक है, two third of M R square. उसको यूज़ करके एक डराइव कर सकते हैं। इसका हम लोग डेरिवेशन दो तरीके से देखेंगे, एक hollow sphere यूज़ करके, एक disc यूज़ करके। तो आइए पहला डेरिवेशन हम लोग hollow sphere यूज़ करके करते हैं। ठीक है, तो जैसे पहले इसका हम लोग निकाल लें कि डेंसिटी क्या आएगा, तो मास रेडियस आर है और मास एम है, तो मास बाई वॉल्यूम, तो मास क्या है एम और वॉल्यूम क्या होता है solid sphere का, four by three pi r cube. तो डेंसिटी क्या हो गया, M by four by three pi r cube, तो three M by four pi r cube. Clear है? अब अगर हम लोग मान लें, जैसे ये कोई ऐसा मान लेते हैं कि कोई ऐसा solid sphere है, ठीक है, कोई ऐसा solid sphere है, ठीक, इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, तो हम लोग क्या करें कि इसी का सेंटर, जो इसका सेंटर है उसी को सेंटर मान कर अगर हम एक्स डिस्टेंस पे एक hollow sphere ले लें जिसका रेडियस क्या हो जाएगा एक्स, तो उसका अगर मास कुछ स्मॉल मास डी एम ले लें, तो hollow sphere का हमको moment of inertia पता है ना, क्या है, two by three M R square, यानी इस केस में इसके अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट इस hollow sphere का क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री, ठीक है, कितना हो जाएगा, अगर हम कोई ऐसा लेते हैं और एक्स डिस्टेंस पे कोई एक hollow sphere ले लेते हैं, ठीक है, तो इसका हो जाएगा, इसका मास हम लोग डी एम ले चुके हैं, तो इसका moment of inertia क्या हो जाएगा, two by three D M into radius क्या है, एक्स स्क्वायर। क्लियर है। अब यहाँ ध्यान दीजिए, इसका डी एम लेना है, यानी हमको ऐसा hollow sphere लेना है, hollow sphere मतलब थिकनेस नेग्लिजिबल, तो हम डी एक्स, एक्स डिस्टेंस पे डी एक्स विड्थ का एक hollow sphere ले लेंगे, ठीक है। हमको थिकनेस नेग्लिजिबल लेना है, ठीक, हम लोग एक्स डिस्टेंस पे एक ऐसा hollow sphere लिए जिसका मास हम लोग डी एम ले लिए, तो एक्स रेडियस हो गया, क्योंकि सेम सेंटर से लिए हैं, रेडियस एक्स हो गया, तो उसका moment of inertia इस एक्सिस के अबाउट क्या हो जाएगा, two by three D M X square. हम लोग को उसका थिकनेस नेग्लिजिबल लेना है, तो एक्स डिस्टेंस पे डी एक्स विड्थ, इस विड्थ के लिए हम मानेंगे कि एक्स चेंज नहीं हो रहा है, कितने विड्थ के लिए, डी एक्स विड्थ के लिए, डी एक्स विड्थ के लिए हम मानेंगे कि एक्स चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो डी एक्स विड्थ का अगर हम एक hollow sphere लेते हैं जिसका रेडियस एक्स है, तो उसका moment of inertia क्या हो जाएगा, two by three D M X square. अब हमको क्या निकालना है, रेडियस पता चल गया, हमको क्या निकालना है, डी एम, इसी को इंटीग्रेट कर देंगे। एक तरह से आप देखिएगा तो solid sphere जो होता है, कोई भी solid sphere ढेर सारे छोटे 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 hollow sphere को अगर हम लोग लगातार जोड़ते जाए जोड़ते जाए जोड़ते जाए जोड़ते जाए तो क्या बन जाएगा, solid sphere, यानी छोटा रेडियस जीरो से लेके आर तक, अगर हम ऐसे जीरो से लेके आर तक एक ऐसे कंटिन्यूसली इंक्रीजिंग रेडियस का अगर हम हॉलो hollow sphere बनाते जाए तो क्या बन जाएगा हमारे पास, solid sphere. तो हम लोग क्या वही कर रहे हैं, उसी चीज़ का यूज़ कर रहे हैं। ढेर सारे छोटे रेडियस से लेके एक्स तक से लेके बढ़ते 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 आर रेडियस तक का hollow sphere बन रहा है। Infinite number of hollow sphere है from radius zero to R, ठीक है। solid sphere क्या होता है, ठीक है, एक तरह से आप कह सकते हो composition of infinite number of hollow sphere from radius zero to R, ठीक है। तो वैसे केस को ही हम लोग यूज़ कर रहे हैं, हम लोग मान रहे हैं कि एक्स डिस्टेंस पे एक डी एक्स विड्थ का hollow sphere है, ठीक है, एक्स डिस्टेंस पे ये है और एक्स डिस्टेंस पे हम लोग क्या लिए हुए हैं, एक डी एक्स विड्थ का hollow sphere ले लिए, ठीक। उसका रेडियस, उसका हम लोग को moment of inertia पता है D M two by three D M X square, ठीक है। अब डी एम निकालना है, डी एम क्या हो जाएगा इस केस में, rho D V, rho D V यानी डी वी निकालना हम लोग को, क्या निकालना है, डी वी। तो डी वी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो डी वी क्या हो जाएगा, तो हम लोग माने कि डी एक्स विड्थ के लिए रेडियस चेंज नहीं हो रहा है उसका, जैसे कि ये hollow sphere था और एक्स डिस्टेंस पे उसका डी एक्स विड्थ के लिए रेडियस चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यानी डी एक्स विड्थ तक रेडियस चेंज नहीं हो रहा है, यानी डी एक्स विड्थ तक इतने विड्थ तक उसका एरिया चेंज नहीं होगा, एरिया कितना हो जाएगा hollow sphere का, फोर पाई एक्स स्क्वायर। कितने विड्थ तक इसका एरिया चेंज नहीं हो रहा है, डी एक्स विड्थ तक, यानी डी एक्स विड्थ तक एरिया चेंज नहीं है, यानी वॉल्यूम क्या हो जाएगा, जितने दूर तक अगर एरिया चेंज नहीं हो रहा है जितने विड्थ तक, तो एरिया इंटू that width, उसी को क्या कहते हैं, वॉल्यूम। तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा इसका, four pi X square D x, यानी वॉल्यूम क्या हो जाएगा हमारा four pi x square d x, ठीक है ना। फोर पाई एक्स स्क्वायर उसका एरिया हो गया, सरफेस एरिया, और कितने विड्थ तक, क्योंकि हम लोग डी एक्स विड्थ तक माने कि रेडियस चेंज नहीं हो रहा, तो डी एक्स विड्थ तक रेडियस वही है, तो यानी एरिया वही है, तो एरिया कितने विड्थ तक सेम है, डी एक्स विड्थ तक, तो एरिया इंटू विड्थ, यही आ जाएगा हमारा वॉल्यूम, ठीक है। यही चीज़ देखिए यहाँ लिखा हुआ है, हम लोग एक hollow sphere लिए हैं एक्स डिस्टेंस एक्स रेडियस का डी एक्स विड्थ के लिए, माने कि एक्स कांस्टेंट है, हम लोग को पता है कि अगर इसका मास डी एम है तो moment of inertia क्या हो जाएगा, two two by three D M into x square, x radius, D M के लिए रो डी वी, क्लियर है। तो इसी चीज़ को हम लोग देखने जा रहे हैं, एरिया हम लोग के पास है तो एरिया इंटू डी एक्स, तो four pi x square d x, ठीक है, four pi x square d x ये तो निकाले थे, ठीक। तो रो डी वी, रो की वैल्यू रख दिए three m by four pi r cube, ठीक, और into d v four pi x square, four pi four pi cut गया, three m by r cube x square d x. अब इसी को हमारा आई क्या था, two by three d m x square, two by three बाहर, डी एम की वैल्यू यहाँ से three m by r cube x square d x, और फिर ये एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर, तो क्या हो गया ये two m by r cube x power four d x, x power four को इंटीग्रेट करोगे तो क्या आएगा, x power five by five, zero to r, x कहाँ से कहाँ जा रहा है, hollow sphere कहाँ से कहाँ रहेगा, जीरो से आर तक, ठीक है। तो hollow sphere कहाँ से कहाँ तक था, जीरो से आर तक, ठीक। तो two m by r cube और एक्स पावर फोर का integration x power five by five, upper limit रखे तो r power five by five, lower limit zero हो जाएगा, तो r power five by five, तो ये आ जाएगा आपका टू एम बाई, तो आर क्यूब से आर स्क्वायर में जाएगा, आर स्क्वायर में जाएगा तो two by five m r square, clear है। तो ये एक तरीका हो गया hollow sphere को यूज़ करके। hollow sphere का क्या था हमारा, two by three d m x square, d m की वैल्यू रखे, इंटीग्रेट कर दिया, क्लियर है। इसका एक अल्टरनेटिव मेथड भी देख सकते हैं, disc से करके, disc, ठीक है, disc यूज़ करके ऑल्टरनेटिव तरीके से, ठीक है। ये हम आधा स्फीयर लिए, ठीक है, आधा स्फीयर लिए, पूरा स्फीयर बना दोगे तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम लोग मानेंगे हम लोग को इस एक्सिस के अबाउट निकालना है, ठीक है, तो उसी चीज़ को हम लोग निकालने जा रहे हैं। हम लोग क्या किए इसमें, जैसे यहाँ ध्यान दीजिएगा, ठीक, हम आधा लिए, ठीक, वो आधा का निकल जाएगा तो उसका डबल कर देंगे तो पूरे का निकल आएगा। हम लोग क्या किए, वाई डिस्टेंस पे डी वाई विड्थ का, ठीक, कोई ऐसे hollow sphere था, ठीक है, मान लीजिए ऐसा हम कुछ बड़ा सेक्ट बना दें, ठीक है, ऐसा कुछ बना दे रहे, ठीक, और यहाँ पे वाई डिश हाइट पे ऐसे वाई हाइट पे डी वाई विड्थ, ठीक है, डी वाई विड्थ यानी ऐसे विड्थ देखेंगे, डी वाई विड्थ का हम लोग एक disc काटेंगे, ऐसे एकदम ऐसे खच खच काटेंगे अगर, तो एक disc निकल के आएगा। आप किसी स्फीयर को ऐसे काटेंगे, ठीक है, ऐसे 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 एक बार काटे, एक बार ऐसे काटे, तो बीच में क्या निकल के आएगा, disc निकल के आएगा, ठीक है। तो ये disc का विड्थ, ये जो थिकनेस है, थिकनेस हम लोग कितना लिए हैं, डी वाई, ऐसे वर्टिकल गए, ध्यान दीजिए वर्टिकल थिकनेस है, ये स्लैंट वाला मत देखिएगा, ठीक है। ये जब disc बाहर निकलेगा तो ये कुछ ऐसा disc रहेगा, ठीक है, ऐसे जरूर रहेगा पर इसका थिकनेस यही रहेगा, थिकनेस ऐसा, ये वाला ऐसे थोड़ा रहेगा। तो इसको आप काट के ऐसे निकाल देंगे। एक तो वैसे ही इनफाइटेसिमली डी वाई बहुत इनफाइटेसिमली स्मॉल होगा, तो अगर ये साइड का हम ऐसे काट देंगे तो कोई मतलब नहीं, हमारा थिकनेस क्या रहेगा, डी वाई। ध्यान दीजिएगा ऐसे थिकनेस लेना, ये स्लैंट नहीं। याद रखिए ring वाले केस में हम लोग स्लैंट लेते थे, ध्यान है, hollow sphere में भी लिए थे, hollow cone में भी लिए थे, स्लैंट वाला लिए थे, ठीक। हॉलो के केस में स्लैंट वाला लेंगे क्योंकि ring निकलेगा, तो ring को हमको सरकमफ्रेंस से मतलब है, ये पूरा सरकमफ्रेंस, ठीक है। और सॉलिड के केस में disc लेंगे, थिकनेस, स्लैंट नहीं लेंगे, वर्टिकल, ठीक है। ध्यान दीजिएगा थिकनेस आपको ऐसे काटेंगे, ध्यान दीजिएगा, तो ये ऐसे जो आएगा आपका, आपको इसके थिकनेस से मतलब है, ये जो आएगा इसके थिकनेस से मतलब है आपको, ठीक है। इधर जो ऐसे अलग से कुछ निकला रहेगा, ऐसे निकला रहेगा चारों तरफ पूरे एंड में, तो उससे कोई मतलब नहीं स्लैंट से, वो बहुत नेग्लिजिबल रहेगा, तो उसको हम लोग काट भी सकते हैं, हटा सकते हैं। इतने विड्थ के लिए हम लोग एक तो बहुत इनफाइटेसिमली स्मॉल खुद ही लिए, उसमें ये छोटा वाला हम लोग इसको निका, निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही कम होगा वो, एकदम ही ये पूरा ओवरऑल ही नेग्लिजिबल है, मगर फिर भी उसमें भी एक उसका नेग्लिजिबल पार्ट, तो उसको हम लोग गायब कर देंगे। तो जब भी सॉलिड की बात आएगी ये थिकनेस मानेंगे, हॉलो की बात आएगी तो स्लैंट वाला लेंगे, ठीक है। समझ बात को, सॉलिड में ये थिकनेस, disc की बात आएगी और हॉलो में आएगा ring आएगा तो ये वाला स्लैंट वाला, इसमें स्लैंट वाला नहीं है, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत, ठीक। तो आइए वहीं वहीं पे यहाँ पे लिए ये ये विड्थ ऐसे स्लैंट वाला लिए हम लोग, ठीक, स्लैंट वाला नहीं मतलब ये डेप्थ लिए डी वाई, ठीक, स्लैंट वाला नहीं, हॉलो रहेगा स्लैंट, सॉलिड रहेगा तो थिकनेस, ये ऐसे वर्टिकल थिकनेस है, ध्यान दीजिए यहाँ पे, इसलिए हम वर्टिकल बनाए, क्लियर है। अब तो वाई डिस्टेंस पे डी वाई विड्थ का ऐसे, और इस एक्सिस के अबाउट हमको निकालना है, तो इसका रेडियस ये एक तरह से ऐसे disc निकल के आएगा ना, तो इसका रेडियस अगर आर है और मास स्मॉल एम है, तो moment of inertia क्या जाएगा, D M R square by two, ठीक है। moment of inertia क्या निकल के आएगा, D M R square by two, जैसे यहाँ लिखा हुआ है, क्लियर है। तो वही चीज़ की है यहाँ पे वाई पे डी वाई। अब इसका रेडियस है तो एक्सिस तो यहीं से पास का सेंटर ये है, तो यही रेडियस होगा आर, तो ये एक तरह से राइट एंगल ट्रायंगल, तो आर क्या हो जाएगा, under root of hypotenuse square minus perpendicular square, यानी capital R square minus Y square.
थिकनेस डी वाई है, ठीक है, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, क्योंकि मास निकालना डी एम, डी एम की वैल्यू क्या हो जाएगा, rho D V. Moment of inertia से पता है हमको disc है, तो डी एक्स क्या हो जाएगा, D M small r square by two, D M small r square by two, ठीक। डी एम कैसे निकलेगा, रो डी वी, डी वी कैसे निकलेगा, एरिया इंटू विड्थ, तो एरिया क्या है, pi r square into d y, width कितना है d y, pi r square into d y, ठीक है। पाई रेडियस क्या हो जाएगा, under root of capital R square minus y square, तो यहाँ रख देंगे तो pi capital R square minus y square into d y, तो रो डी वी, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका, यहाँ से देखोगे तो आ जाएगा रो डी वी, रो की वैल्यू क्या था three M by four pi r cube into d V की value pi capital R square minus y square d y, यहाँ रखोगे तो three M by four r cube और r square minus y square into d y. इस फॉर्मूले में रख देंगे डी एम, डी एम की वैल्यू निकल आई small r square by two, तो डी एम की वैल्यू आप देखोगे तो डी एम की वैल्यू आ गई, तो वन बाई टू था, D M r square by two, तो वन बाई टू बाहर कर दिया, डी एम की वैल्यू यहाँ से लिख देंगे three M by four r cube capital R square minus y square d y, ठीक, into r square, r square की वैल्यू क्या, आर की वैल्यू ये है तो आर स्क्वायर की वैल्यू ये हो जाएगा, ठीक है, ये आर स्क्वायर की वैल्यू है, क्लियर है। इसको निकालेंगे बाहर तो three M by eight r cube, ये r square minus y square, यहाँ भी r square minus y square, तो यहाँ पे जाएगा r square minus y square का होल स्क्वायर डी वाई, ठीक है। अब लिमिट कहाँ से कहाँ लेंगे, तो बेसिकली वाई का लिमिट अगर आप देखोगे तो वाई का लिमिट कहाँ से कहाँ जाएगा, जीरो से आर करेंगे, जीरो से आर और उसका टू टाइम्स कर देंगे, तो अपर जीरो से आर करके टू टाइम्स, या ऊपर अगर पॉजिटिव है तो नीचे क्या होगा, ये पूरा ऐसे स्फीयर होगा, ठीक है, तो नीचे क्या होगा, जीरो से माइनस आर, ठीक है, ये प्लस are, तो एक तरह से माइनस are से प्लस are, यहाँ से ले रहे हैं ना हम लोग वाई, तो ऊपर अगर पॉजिटिव तो नीचे निगेटिव, तो ये माइनस are से प्लस आर नंबर लाइन के अकॉर्डिंग, तो हम लिमिट क्या ले सकते हैं, अगर लिमिट देखें तो माइनस are से प्लस आर, क्लियर है। तब इसको रखते हैं, इसको एक्सपेंड करेंगे, ठीक है, इसको यहाँ एक्सपेंड करेंगे और फिर इंटीग्रेट करेंगे, क्लियर है। तो इसको एक्सपेंड किए, r square minus y square को होल स्क्वायर है तो r power four y power four minus two r square y square d y minus r to plus r, r power four one हो जाएगा तो इसका इंटीग्रेशन वाई आ जाएगा, तो आर पावर फोर वाई, ठीक है, तो ये आर पावर फोर के साथ वाई, वाई पावर फोर का y power five by five minus two r square constant है, वाई स्क्वायर का वाई क्यूब बाई थ्री, ठीक है ना। यहाँ आर पावर फोर कॉन्स्टेंट है तो वन बचा, वन का इंटीग्रेशन वाई, ठीक, वाई टू पावर फोर तो वाई पावर फोर का y power five by five केवल वाई का रिस्पेक्ट तो आर तो कॉन्स्टेंट है, minus two r square y square, two r square constant है तो बाहर आ जाएगा, तो क्या वाई स्क्वायर का y y cube by three minus r to r, upper limit रखे तो r power five r power five by five minus two r power five by three minus lower limit रखे, यहाँ वाई था तो माइनस कर देगा वो, माइनस आर पावर फाइव यहाँ भी रखे तो ऑड और पावर ऑड है माइनस कर देगा, यहाँ भी पावर ऑड है तो माइनस माइनस प्लस कर देगा, ठीक है, इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे इसको सॉल्व करिए तो यहाँ से सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा two by five M R square, जो कि hollo sphere वाले की तरफ से भी आया था two by five M R square. तो किसी भी तरीके से करेंगे तो फॉर्मूला तो वही है। तो यानी हम लोग जान गए कि कोई भी अगर solid sphere है और डायमीटर कोई भी एक्सिस अगर सेंटर मास से पास करा है तो उसके बाद moment of inertia क्या हो जाएगा, solid sphere का two by five M R square. Clear है। चलिए ये वीडियो हम यहीं रोकते हैं, बाकी नेक्स्ट क्लास में हम लोग solid cylinder और सॉलिड कोन का देखेंगे। इसमें हम लोग solid sphere देख लिए, ठीक है। Till then stay connected, thank you.